नमस्कार प्यारे साथियों, मैं Neeraj sir आपके अपने परिवार रोजगार विद अंकित में सभी प्यारे बच्चों का हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्त, आशा करता हूं कि आप बहुत अच्छे होंगे। सभी प्यारे बच्चों को प्रणाम, सभी को नमस्ते, सभी को जय हिंद। तो कैसे हैं आप सब लोग? अच्छे हैं? पिंकू भाई नमस्ते, भाई नमस्ते, प्रणाम प्यारे बच्चे। तो कैसे हैं आप सब लोग? अरविंद, <clears throat> बिमल दास, मलिक, रिंकू यूपी, श्वेता सिंह नमस्ते बच्चे, सभी को गुड इवनिंग, सभी को राधे राधे, जय हिंद। तो प्यारे बच्चे अच्छे एकदम बढ़िया हैं आप। तो जल्दी से एक बार जुड़ जाएंगे सभी प्यारे बच्चे क्लास से। सभी को नमस्ते भाई, सभी को बहुत बहुत सारा प्यार। चलिए तो चलते हैं बच्चों क्लास की तरफ, ज़्यादा समय नहीं लेते हैं। संदीप, नरेश, प्रिंस, गोविंद, फरीदा, <clears throat> फूल सिंह, रौनक, खुशी, अनुराग, रेखा, खुशबू, गोयल, परवीन, राहुल, रॉबिन, रोहन, दलीप, ललित, धीरज, संतोष, प्रियाज, सुजाता, आकाश, गुरुदेव, मोहन। चलिए सब लोग बढ़िया एकदम मस्त हैं। तो चलते हैं प्यारे, नमस्ते। चलो भाई बच्चों, तो प्यारे बच्चे हमारा टॉपिक चल रहा है बेटा पर्यायवाची। ठीक है, हम क्या पढ़ रहे हैं? पर्यायवाची चल रहा है हमारा। <clears throat> तो आइए बच्चों जानते हैं पर्यायवाची की। आज हमारी चार नंबर क्लास है बेटा, है ना। तो बेटा लगभग हमें एक बहुत सारे शब्दों की संख्या नहीं पता है, लेकिन ऐसा है कि जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं, इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट वो हैं, शब्द हैं, वो हमको पढ़ने ही होते हैं। ठीक है ना। चलो तो आइए बच्चों, आपके सामने आता है बेटा गाय का पर्यायवाची। गाय को किस किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो सब लोग बताएंगे भी। सभी को गुड इवनिंग, सभी को जय श्री राम, सभी को नमस्ते, राम राम, आदाब, सत श्री अकाल। तो प्यारे बच्चों गाय को हम किस किस नाम से पुकारते हैं, किस किस नाम से जानते हैं, आपको अच्छे से याद रखना है। ठीक है ना। धीरज उड़ीसा से। चलिए तो बेटा गाय को देखो धेनु बोला जाता है। धेनु, धेनु माने गाय होती है ना, जैसे कि कृष्ण जी की गाय थी कामधेनु, तो ऐसे ही इसका नाम रखा हुआ है धेनु, तो धेनु माने भी गाय है। ठीक है, वेरी गुड। ठीक, हाँ, टिकम राम सिंह आ जाइए बेटा। गौरी, गैया, गो, सुरभि, भद्रा, ये सभी गाय को बोला जाता है, याद रखेंगे आप लोग। तो बच्चों क्वेश्चन पूछा जाता है सुरभि किसे बोला जाता है, सुरभि का पर्यायवाची, तो आप याद रखना बेटा गाय को बोला जाता है। और ऐसे ही आपको सुरभि लिखा मिलेगा बेटा इस प्रकार, सुरभि। ठीक है, तो सुरभि बेटा हिरण को भी बोला जाता है। किसको बच्चे? हिरण को भी। तो ये भी आपको याद रखना इस प्रकार। ठीक है ना, वेरी गुड ललित पाटिल जी। चलिए तो आगे बेटा शब्द आता है हमारा गधा। गधा को किस किस नाम से पुकारते हैं, किस किस नाम से जानते हैं? ठीक है, झारखंड की धरती से अभिषेक प्रणाम बच्चे। चलो।
हाँ तो बच्चे गाय को, गधा को हम किस किस नाम से जानते हैं? धूसर, धूसर हम गधे को बोलते हैं, ठीक है ना। अपूर्व बेटा अब हमारी क्लास सवा छह बजे से हुआ करेगी, ठीक है, रोज आप याद रखना, ठीक है। तो बच्चों खर, वैशाख नंदन, राशव और बेटा चक्रीवान, प्यारे बच्चों गर्दभ, ये सब किसी को किसको बोलते हैं? बेटा बुक भी पढ़िएगा, बुक से आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो बच्चों याद रखेंगे वैशाख नंदन बोला जाता है, आपको अच्छे से याद रखना है बच्चे, ठीक है। हाँ और प्यारे बच्चे राशब, ठीक है, अच्छे से याद रखना। राधे राधे भाई, राधे राधे। क्वेश्चन नंबर बेटा चौरासी हमारा रिपीटेड है, क्योंकि हम गुस्से को पढ़ चुके हैं, क्रोध के पर्यायवाची पढ़ चुके हैं, ठीक है ना। हाँ आगे आता है बेटा ग्रीवा। ग्रीवा किसे बोला जाता है? ग्रीवा प्यारे बच्चों गर्दन को कहते हैं। ये जो हमारी गर्दन है ना, जिसको hindi में नाड़ भी बोल देते हैं कि ये तुम्हारी नाड़ है, है ना बच्चों, नाड़। क्लियर बच्चों कि नाड़ तोड़ दी, टूट जाएगी आपकी। तो मेरे प्यारे बच्चों ग्रीवा को बेटा गर्दन, शिरोधरा, जिस पर हमारा सिर धरा हुआ है वो शिरोधरा है, ठीक है ना। गला, कंठ, ये सभी गर्दन के पर्यायवाची होते हैं, याद रखेंगे, ठीक है भी चुलबुल पंडित। आगे आता है बेटा गरीब किसे कहते हैं? गरीब वो होता है जिसके पास कुछ नहीं होता, खाने को रोटी नहीं होती, पहनने को कपड़े नहीं होते, रहने को घर नहीं होता, ठीक है ना। हाँ गुरुजी मैं बेस के अंदर मैसेज नहीं भेज पा रहा हूँ। बेटा आपका मैसेज आ रहा है, ठीक है, बातें मत करिएगा, काम पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है, बातें आप करेंगे तो फिर समय नष्ट होगा। तो बेटा गरीब को दरिद्र कहते हैं, निर्धन कहते हैं, निर्धन है बेचारा, ठीक है। एकिंचन कहते हैं भाई, कंगाल कहते हैं उसे, उसे बच्चों दीन बोला जाता है, दीन है सर, कुछ नहीं है इसके पास तो। तो बच्चों याद रखेंगे, ये शब्द आपको अच्छे से याद रहते हैं, है ना। हाँ बहुत बढ़िया। आगे आता है मेरे बच्चे आपका 87, इसको कौन नहीं जानता, इसको तो आप सब लोग जानते हैं। बेटा गाय को गऊ भी कहते हैं, दीक्षा बोल देते हैं बिल्कुल बच्ची, लेकिन प्यारी बच्ची जो हूँ सब इंपॉर्टेंट है वही मैंने लिखवाए हैं। गऊ भी आए तो वो तो आप लगा ही देंगे, जो आपको आता है वो तो आप जानते हैं, सरिता धन्या, ठीक है। जो नहीं आता उसको हमें थोड़ा ज्यादा ध्यान रखना होता है। जो शब्द हमारे व्यवहार में है। सागर का पर्यायवाची क्या है सर जी? बेटा सागर समुद्र को कहते हैं, पारावार को कहते हैं, पयोधि को कहते हैं, नीरधि को कहते हैं, ठीक है, याद रखो। अर्णव को कहते हैं। तो बेटा गणेश को विनायक, गणपति, एकदंत, ठीक है ना, लंबोदर, मोदक प्रिय, गजानन। बेटा मूषक वाहन, चूहे इनका वाहन होता है ना, मूषक वाहन, गजवदन, गौरीसुत, हेरंब, भवानी नंदन, क्योंकि बेटा भवानी के पुत्र थे, है ना, पार्वती के, विधन नाशक, महाकाय, ये सभी शू किसके पर्यायवाची होते हैं बच्चों? ये सभी गणेश के पर्यायवाची होते हैं, है ना, याद रखेंगे आप लोग। आगे आता है बेटा घी, जिसको आप लोग घर कहते हैं, जिसको आप प्यारे बच्चे आल्य बोलते हैं, आल्य, ठीक है। तो आपको ये अच्छे से ध्यान रखना है। हाँ।
ठीक है बच्चों, तो भैया इसमें आपको वो शब्द याद रखने होते हैं जिस नाम से उसको पुकारा जाता है। बेटा इसमें समझने के लिए कुछ नहीं होता है ना, समझ एक बच्चा कह रहा है सर जी इसमें तो कुछ समझ नहीं आ रहा। बेटा इसमें समझने के लिए कुछ नहीं होता, ये शब्द आपको पता होना चाहिए कि ये शब्द हम किस किस नाम से पुकार सकते हैं। जैसे घर है आपका, तो घर को आप गृह भी कह सकते हैं, है ना। घर को बेटा आप सदन कहते हैं, भवन कहते हैं, निकेतन बोलते हो बेटे, घर कहते हो, निल्ले बोलते हो, निल्ले माने भी घर होता है, है ना विजय कुमार गुप्ता। ये आंख मत दिखाइएगा लाल लाल वाली है ना बेटा, पढ़ाई पर ध्यान दो, इतना समय मत खराब करो बेटा। आगार माने भी घर होता है, आगार। कोई आपसे पूछे कि मैं आपके आगार आ रहा हूं, मतलब आपके घर आ रहा हूं, ठीक है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है। आगे आता है बेटा धाम। बेटा नवल कुमार अपना डाउट उसमें देना बच्चों। तनीषा रेस्पॉन्स नहीं आ रहा है बच्ची, आज अपना रेस्पॉन्स के लिए आप ग्रुप में, ग्रुप में मैसेज करना, देखता हूं कैसे मैसेज नहीं आएगा, ठीक है। आगे आता है बेटा मकान, आलय, अयन, ये सब घर के लिए बोला जाता है, घर के लिए, ठीक है, समझे आप लोग। जैसे भगवान का घर है देवालय, ठीक है, ऐसे ही बच्चों आपका घर है, ठीक है ना, इस तरह से आपको याद रखना है। प्लीज हेल्प मी बेटा तनीषा, आप ग्रुप में मैसेज करेंगे तो वहां पर हेल्प हो सकती है, यहां नहीं हो सकती क्लास में, ठीक है। बेटा ये चांदनी है, चांदनी, जब सूर्य निकलता है तो चांदनी होती है नहीं होती है? होती है, बताओ, होती है ना। तो बच्चों जब सूर्य निकलता है तो चांदनी होती है, उसको कौमुदी बोला जाता है, ठीक है बच्चों, उसको कौमुदी कहते हैं। प्यारे बच्चों ज्योत्सना कहते हैं, चंद्रिका कहते हैं, ठीक है। पल्लवी यहां ध्यान दो बच्चे, उसे बेटा चंद्रकला कहते हैं। जब चंद्रमा निकलता है रात को तो चांदनी रात होती है, <clears throat> ठीक है ना, चांदनी रात होती है। हाँ बेटा आवास तो ये तो आप जानते हैं, ये तो आपको मिल ही जाएगा, ये तो घर के लिए आप आवास तो बेटा कह ही देंगे कि हमारा आवास नहीं है ना, हमारा निवास स्थान है, ये निवास स्थान है, ठीक है बच्चों। ये शब्द तो आपको देखो याद ही हैं, इन्हें तो आप बता ही देंगे, लेकिन जो हमें शब्द वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं परीक्षा के लिए वो हमें अलग से ध्यान रखना है बस। बेटा देखो अंजेओरियारी, अंजोरिया, ये अंजोरिया का मतलब भी किरण होती है जो चांदनी फैला देती है, ठीक है बेटा। उसे जुनाही भी बोलते हैं, जुनाही, जुनाही माने भी चांदनी होती है, अच्छो याद रखना आप लोग, ठीक है। चंद्रातप, रोशनी, कि यार लाइट आते ही रोशनी हो गई, सब कुछ बढ़िया हो गया, है ना बच्चों, ऐसे बोलते हैं आप, नहीं बोलते हो? बोलते हो ना। <clears throat> अच्छे से ध्यान रखेंगे इस चीजों को। आगे आता है बेटा नब्बे नंबर है जीव। जीव किसे कहते हैं? जीव बेटा उसे कहते हैं जिसके अंदर सांस लेता है जो व्यक्ति, खाना खाता है, है ना, पानी पीता है, वो सांस ले रहा है, वो जीव है, वो उसके अंदर प्राण है, वो बोल रहा है। अब जैसे कि मान लो, अब तुम ये सोचो कि सर जी पशु तो नहीं बोलता, बेटा पशु अपनी भाषा में पशु से बोलता है, इंसान अपनी भाषा में इंसान से बोलता है, पेड़ अपनी भाषा में पेड़ से बोलता है, है ना। कहते हैं ना खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, जब तक वो बेल पर लगा रहेगा ना खरबूजा पक जाएगा, है ना बच्चों। तो बेटा दूसरा खरबूजा भी उसे देखकर पकने लग जाता है। तो जो भी चीज पेड़ पौधे हैं वो भी तो अपनी भाषा में बात करते हैं, ये नहीं मानते आप लोग? भाई वो हमसे नहीं बोलते, लेकिन ऐसा होता है, लेकिन ऐसा होता है वो अपनी भाषा में सारी बात कर रहे होते हैं। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो बेटा जीव को प्राणी कहते हैं, हम प्राणी हैं, अब हम प्राणी हैं तो हम खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, एक दूसरे से बातें करते हैं, ठीक है ना। हाँ बेटा जिसे मैं गोल करता हूं महत्वपूर्ण आपको याद रखना है। बच्चों से प्राण कहते हैं, चैतन्य कहते हैं, बेटा वो चैतन्य रहता है, और जो चैतन्य नहीं है भैया वो तो जड़ है, वो तो भैया मरा हुआ है, जड़ है वो तो बिल्कुल बेकार है, ठीक है। उसे देही बोलेंगे, देहीधारी, जैसे एक प्राणी होता है उसके अंदर उसके शरीर होता है, देह होती है, है ना, होता है ना तन अपना, बिल्कुल। यदि मैं आपको ऐसे करके कोई गर्म चीज आपके हाथ पर टच कर दूं तो एकदम तुम्हें लगेगी तुम पीछे हट जाओगे, है ना, तो इसका मतलब आपके अंदर प्राण है। बच्चों से प्राणधारी, जीवधारी, जान, ठीक है, जीवन बोलते हैं। और जीवन बेटा पानी का पर्यायवाची भी होता है, याद रखना अच्छे से, है ना, ठीक है, वेरी गुड। इसका नोट्स मत बनाइए, इसका नोट्स आपको मिलेगा। आगे आता है बेटा जूता। जूता आप पहनते नहीं पहनते हैं पैर में? पहनते हो ना, सब लोग पहनते हो, कोई रिबॉक के पहनता है, कोई एडिडास पहनता है, कोई नाइकी पहनता है, कोई भैया कुछ पहनता है, कोई कैंपस पहनता है, कोई स्पार्क पहनता है, पहनता तो है ही, सभी लोग पहनते हैं अपने आप में जूते आप लोग। बेटा उसे उपन है बोलते हैं, पन ही। खड़ाऊं आप जानते हैं, खड़ाऊं बोलते हैं ना श्वेता सिंह, बच्चे अविनाश, समझ, सब समझ में आ रहा है ना ये चीज आपको? ये बेसिक सी चीजें हैं यार। बेटा उसे पदवाण कहते हैं, चम्र पादुका कहते हैं, जिसे चमड़े की बनी हुई चप्पल है या जूते हैं उसे बेटा आप चम्र पादुका कहेंगे। जिसे आप जब भर्ती हो जाएंगे, जब आप ट्रेनिंग सेंटर पर जाएंगे तो आपको ऊंचे ऊंचे बूट लेने पड़ेंगे, वो चमड़े के होंगे, है ना, तो वो चर्म पादुका होगा, ठीक है मेरे भाई, याद रखना, ठीक है बच्चे। आगे आता है बेटा जंगल। जंगल जानते हैं किसे कहते हैं? जहां पर वन ही वन होते हैं। जैसे आप जानते हो सबसे ज्यादा वनों वाला राज्य एमपी है ना, बहुत वन है उसमें, बहुत पेड़ पौधे हैं, है ना बच्चों। ऐसे ही बेटा याद रखें, वन को हम कांतार, वन, कानन, अरण्य, विपिन, है ना बच्चों, अटवी कहते हैं, अटवी और दाव। और बेटा जंगल में लगने वाली आग को आपको मैंने पढ़ाया था, उसे बच्चों क्या बोला जाता है? दावानल बोला जाता है, ठीक है, दावानल या बेटा दावाग्नि उसको बोलते हैं।
ठीक है, याद रखना सब लोग, दावानल या दावाग्नि जो जंगल में आग लग जाती है, ठीक है ना, वेरी गुड। आगे आता है बेटा गंगा। गंगा देखो ये रिपीट है, वैसे तो ये मैं पहले पढ़ा चुका हूं, लेकिन एक बार फिर भी इसका रिवीजन कर लीजिए। गंगा को भागीरथी बहुत बार आता है, ये जाह्नवी बहुत बार पेपर में पूछा गया है ssc जीडी में, ठीक है। सुरसरिता बहुत बार पूछा गया है, और तो बाकी तो आप सब जानते हैं, तो आप पहचान ही लेंगे। अलकनंदा, सुरसरी, सुर माने होते हैं देवता, जो देवताओं की नदी है वो गंगा है, पवित्र नदी है सबसे ज्यादा, ठीक है। विष्णुपदी, भगवान विष्णु के पैरों से निकली है गंगा है वो, ठीक है मेरे बच्चे। हम्म। बेटा मोहम्मद नसीम शब्द याद नहीं हो रहा है, शब्दों को लिख लिख कर याद करो, ठीक है ना। रोज याद करोगे, रोज रिवीजन करोगे तब याद होंगे भाई, भरना ये याद नहीं हो सकते मेरे भाई, इस तरह से याद नहीं होंगे, आपको डेली इनको याद करना होगा, डेली रिवीजन करना होगा, ठीक है। हाँ आशीष बिल्कुल भाई। तो बेटा विष्णु के पैर से निकली है, विष्णु पदी है, तीन पथ हैं इसके, त्रिपथ का कहलाई, ठीक है बच्चों। मंदाकिनी ऊपर से आती है निकल करके, है ना, जिसपे बेटा एक बार आपने देखा होगा बहुत बड़ी वो भी आई थी प्रलय, है ना, याद रखना। आगे आता है बच्चों घोड़ा। घोड़ा के पर्यायवाची कौन नहीं जानता आप में से? घोड़ा को बेटा अश्व कहते हैं, है ना, वो सूर्य का पुत्र कहलाता है, रविसुत कहलाता है, ठीक है बच्चों। उसे बेटा बाजी भी बोलते हैं और वाजी भी कहते हैं, ये हरि भी बोलते हैं इसको। रविसुत है, सैंधव, घोटक, अश्व, तुरंग, एकदम एकदम तेज भागता है, है ना, तुरंग बोला जाता है इसलिए। तो ये आपको देखो बच्चों याद रखने होंगे, छोटे छोटे से शब्द हैं, वरना ये पेपर में मिलते हैं बहुत ज्यादा, है ना। क्लियर है? चलिए आगे आता है बच्चों घास। घास जानते हैं आप लोग? हाँ रिकॉर्डेड क्लास है बेटा आशीष यादव, कल कर लेना। घास जानते हैं? त्रियामा बेटा सरिता रात का बोला जाता है, सरिता स्वामी त्रियामा रात को बोलते, रजनी को, निशा को। तो बेटा घास को तृण कहते हैं, तिनका कहते हैं। दूर्वा, दूर्वा घास जानते हैं कौन सी होती है? ये दूब की तरह बेटा बड़ा पत्ता कर लेती है, वो दूर्वा हो जाती है, है ना बच्चों। तो बेटा उसे दूब, कुश, शाद, ये वाला शब्द याद रखना, क्योंकि ये शब्द थोड़ा अलग है, विपरीत है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। हाँ आगे आया बेटा 96 नंबर, चतुर। चतुर किसे कहते हैं? लड़के तो होते ही बेटा, माना मैंने लड़के तो होते हैं शैतानी, लेकिन लड़कियां भी होती हैं, ये नहीं मैंने जाना था आज से पहले, ठीक है। अब तुम्हारा नाम पढ़ के मुझे ये भी पता लग गया। अब ये तो कह नहीं सकता लड़की हो आप, लड़के हो, लेकिन नाम से आपकी लड़की हैं आप, ठीक है। चलो कोई बात नहीं है, होशियार होना चाहिए तुम्हें भी। हाजिर जवाब, चतुर का मतलब है हाजिर जवाब, जो तुरंत हाजिर जवाब देता है, ठीक है बेटा एफ किरण। तीव्र बुद्धि, बहुत तेज बुद्धि होती है उसकी, ठीक है।
प्रवीण भी बोलते हैं, बहुत अपने काम में प्रवीण होता है, दक्ष होता है, ठीक है मेरे बच्चों। फुर्तीला होता है बहुत ज्यादा। नागर होता है बेटा, नागर को भी चतुर कहा जाता है ना, याद रखना नागर। आप में से किसी बच्चे का गोत्र नागर तो नहीं है? चतुर होता है नागर का मतलब, याद रखना। होशियार बोला जाता है बच्चों से, होशियार बहुत ज्यादा, है ना। विगध, एकदम विगध होता है, एकदम दिमाग तेज चलाता है, तीव्र निकालता है काम हर चीज को, बेटा उसे पटु कहते हैं। निपुण, अपने काम में बहुत ज्यादा निपुण होता है। शाना होता है, शाना, शाना जानते हैं किसे कहते हैं आप लोग? जो अपनी चीज का बड़ा मतलब ही तेज होता है, शाना बोलते हैं उसको, ठीक है भाई तेजेश्वर जी, याद रखो। आगे आता है बेटा ढेर। ढेर किसे बोलते हैं जानते हैं आप? जैसे मान लीजिए, हाँ अच्छा साक्षी कुमारी कहने से लड़की शैतान नहीं होती बेटा, ठीक है, लेकिन वो लड़की थी ना, मैंने इसलिए बोला, चलो कोई नहीं, लड़के शैतान होते होंगे। बच्चे आप उसे जानते हैं क्या बोल रहा हूं मैं? ये बोला मुझे ढेर, ढेर को ओघ कहते हैं, ओघ मतलब कोई चीज बहुत ऊंची ऐसे लग जाती है तो बोला जाता है यार कितना ऊंचा अंबार लग गया है ना, कितना लग गया। हाँ नागर बेटा, काजल नागर आ गए हैं, वो चतुर होते हैं। अंबार, राशि, पुंज, जमाव, किसी चीज का बहुत ज्यादा समूह लग गया, ठीक है, समूह ये होता है। चतुर को चंचल नहीं बोल सकते। चंचल तो बेटा वो होता है जो बहुत ज्यादा एक प्रकार से चंचल तो होती है, एक मिनट में कुछ, एक मिनट वो होता है चंचल तो। कहते हैं ना जैसे एक मिनट में पानी पिया, एक मिनट में खाना खाया, एक मिनट में भाग गया, एक मिनट आ गया, वो चंचल व्यक्ति होता है, कभी इधर कभी उधर। आगे आता है बेटा तोता। तोता का पर्यायवाची सबको याद रखना है। देखो तोता सुआ बोला जाता है, सुआ बहुत बार पूछा गया था, है ना बेटा। संडे में क्लास नहीं होती आशीष, ठीक है। दाड़िम प्रिय, दाड़िम प्रिय जानते हैं? दाड़िम माने होता है अनार, और जो अनार किसको प्रिय है? वो तोता को प्रिय है। मैंने आपको पढ़ाया था कि दाड़िम आपसे पूछ लिया जाए तो याद रखना बेटा, दाड़िम अनार को बोला जाता है। किसको? अनार का पर्यायवाची होता है अनार का, ठीक है बच्चों। और दाड़िम को जो प्रिय करता है, अनाज खाना जो पसंद करता है, ठीक है, उन्हें बच्चों क्या कहते हैं? दाड़िम प्रिय। रक्त तुंड, ठीक है, रक्त तुंड बोला जाता है, तुंड, ठीक है। शुक, कीर, शुग्गा, ये सभी तोते के पर्यायवाची हैं, ठीक है ना। वेरी गुड, याद रखेंगे अच्छे से। आइएगा आगे चलते हैं मेरे बच्चों, निन्यानवे नंबर आता है तालाब। तालाब को बेटा क्या बोला जाता है? तालाब जानते हैं? जैसे हमारे गांव में बहुत सारा एक जगह पानी जमाव हो जाता है, वो तालाब होता है, उसे गांव का तालाब बोलते हैं ना, जिसे बच्चों पुष्कर बोला जाता है, पुष्कर, ठीक है। हाँ, उसे बच्चों सरोवर कहते हैं, पोखर कहते हैं, सरसी, तड़ाग, ताल, पद्माकर, हृद, है ना बेटा। ये शब्द थोड़े याद रखना। शर, और एक मैंने सर आपको पढ़ाया था बेटा कासार, काशार, ये भी होता है तड़ा, है ना। इन्हें दो चार शब्दों को याद रखना, गोल कर रहा हूं। और एक शब्द होता है बेटा जिसे हम बोलते हैं जोहड़।
जोहड़ बोलते हैं ना तालाब को, जो गांव की बड़ी बड़ी जोहड़ होती हैं, बड़े बड़े तालाब होते हैं जिनमें मछलियां पालते हैं, बहुत सारे लोग वाटर नटिक सिंगाड़ा नाम का फल होता है उसे खाते हैं, ठीक है। और बेटा एक सर नाम की चीज मैंने आपको बताया था, सर एक पर्यायवाची होता है, किसका होता है ये? ये होता है बेटा बाण का। ये भी मैंने आपको पढ़ाया था कि आपको छोटा वाला शर मिले तो तालाब लगाना और बड़ा वाला शर मिले तो बेटा बाण लगाना, दोनों में अंतर याद रखना, ठीक है। अब मैं देखता हूं आपको कितना अंतर याद होगा, ठीक है। देखो आपको ये तो थोड़ा सा अंतर तो इसमें करना पड़ेगा, वरना अंतर नहीं करोगे तो भाई फिर तो गलत हो जाएगा। हाँ बेटा सरिता बिल्कुल, बाण, तीर है ना, नाराज, शिलीमुख, बहुत सारे पर्याय मैंने पढ़ाए हैं आपको। ऐसा नहीं है कि याद नहीं हो सकते, हम याद करना नहीं चाहते। एफ एफ किरण समझे आप बेटा? देखो बात सुनो, अब मैंने माना कि किरण को मैंने किस किस नाम से पुकारा जा सकता है, वही तो पर्याय है और कुछ नया नहीं होता। हम लोग डरते हैं बहुत ज्यादा, ठीक है। हाँ बेटा फरीदा जोहड़ बोलते हैं। बेटा तरकश, तरकश किसे बोलते हैं? अब तुम जानते हो तरकश किसे कहते हैं? तरकश बेटा वो होता है जिसमें बाण रखते थे योद्धा, जो लड़ाई करने के लिए जाते थे रणभूमि में, तो वो बाण लेकर जाते थे, बाण उनके तरकश में रहते थे, ऐसे लगाया बाण में ऐसे चलाते थे, तो बेटा वो तरकश होता है जिसमें बाण रखते थे, ठीक है। हाँ तो बच्चों निशंग, द्रोण, त्रीण, तूण, ये सब याद रखना। निशंग बहुत बार पूछा गया शब्द है, याद रखेंगे। निशंग किसका पर्यायवाची है? बेटा नीरज हेड कांस्टेबल के लिए ये तो शब्दावली बहुत है, लेकिन और भी बहुत सारी चीजें पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है। गौरव सिंह बेटा ध्यान से पढ़ाई पर ध्यान दो, बेकार में समय नष्ट मत करो, ठीक है। आगे आता है बेटा तलवार। तलवार किसे बोलते हैं? तलवार जानते हैं आप? जो लड़ाई में, लड़ाई में रखते थे, है ना, मार काट करने के लिए तलवार रखते हैं। सरदार जी देखे होंगे आपने, सरदार जी अब भी छोटी सी तलवार रखते हैं, इसे कृपाण नाम से पुकारते हैं वो, है ना। तो बेटा इसे करवाल, कृपाण, खड़ग, असी, चंद्रहास, तेग, शमशीर, ठीक है, ये सभी बेटा तलवार के पर्यायवाची होते हैं, ठीक है मेरे बच्चे, याद रखेंगे आप लोग। तलवार तो जानते हो ना आप लोग। हाँ मेरा भी एग्जाम हो गया सर, माही सिंह, बहुत बढ़िया। चलो अब अच्छे से मेहनत करो। आगे आता है बेटा जल, नीर, तोय, पानी, वर, अंबु। ये तो बेटा मैंने आपको पढ़ा भी रखे हैं और आप एक बार फिर रिवीजन कर लीजिएगा। भाई जो जल होता है, जल को हम पानी भी बोलते हैं, जल को हम तोय भी बोलते हैं, नीर भी कहते हैं, अंबु भी कहते हैं, सलील भी कहते हैं, मेघ पुष्प भी कहते हैं, है ना बच्चे, उदक भी कहते हैं, अमृत भी बोल देते हैं बेटा। देखो उसको अमृत है ना, पानी को सपोज करो, अब तुम्हें अमृत ना दे करके उसने कहा कि बताइए कौन सा है।
अमृत में सुधा नहीं दिया उसने, और बेटा उसको पीयूष नहीं दिया और पानी दे दिया पर्यायवाची में आंसर, तो पानी लगा देना, ठीक है। हाँ बेटा उदक, ये चीज याद रखिएगा। तो बेटा जैसे सलील है, इसे बालक याद नहीं रख पाते हैं ना, ये आपको ध्यान रखने, उदक, सलील, अमृत और मेघ पुष्प, इनको जोड़ा ध्यान रखना ज्यादा, ठीक है। हाँ आगे आता है बेटा जगत। जगत क्या है बेटा? जगत एक दुनिया है, संसार है, है ना, विश्व है, है ना मेरे बच्चों। तो बेटा जगत को हम क्या बोलते हैं? विश्व कहते हैं, संसार, दुनिया। देखो बेटा भव याद रखना, भव माने संसार होता है, है ना। भाव, भव, भव याद नहीं रखेंगे आप लोग, भूल जाएंगे। भव याद रखना, भुवन भी याद रखना, कभी भुवन से भवन बना दो, घर बार बना दो, ठीक है बच्चों। यदि अच्छे से मेहनत करोगे तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। जगत बेटा मृत्युलोक, जग, जहान, ये तो सब जानते हो आप लोग, लेकिन ये भी याद रखेंगे, तीन याद रख लेना बस आप लोग, है ना। जगत का पर्यायवाची और विश्व, संसार, दुनिया, ये तो आप याद रखेंगे, ऑटोमेटिक याद रहेगा आपको, ठीक है ना। हाँ शालू कुंतल सर जी ssc GD का मॉक टेस्ट एनालिसिस करा दिया करो। बेटा अभी ऐसा है, देखो बात सुनो, सच्ची बात क्या है, अभी आपका पेपर नहीं होना दिस, अभी अगर अगले महीने तो आपके फॉर्म ही फिल किए जाएंगे, फॉर्म फिल होने के बाद भी लगभग तीन महीने बाद पेपर होगा, है ना। तो यदि मैं आपको अभी से सारी चीजें करा दूंगा ना, तो अभी तो अभी से आप तैयार कर पाओगे और नई नई चीजें भूलने और लग जाओगे। तो मैं चाहता हूं कि आप बड़ा धीरे धीरे पढ़ते रहें और बेटा जो अवसर टू पॉइंट जीरो आएगा उससे रिवीजन करना। और प्यारे बच्चों मैं आपको फिर बहुत सारे मॉक टेस्ट, कभी प्रैक्टिस सेट, बहुत सारे सेट कराऊंगा, परेशान ना हो आप, ठीक है। पेपर तक आपको बहुत जबरदस्त तरह से तैयार कर दिया जाएगा। आप अभी से घबराने लगेंगे तो कैसे काम चलेगा, बोलो, ठीक है। आगे आता है बेटा जीभ। जीभ क्या होती है? जो हमारी जुबान होती है, इसे जीभ बोलते हैं, ठीक है। उसे बेटा रसना कहते हैं, उसे बेटा जीवा बोलते हैं, जीवा, जीवा, जवान, रसज्ञा, है ना बच्चों, ये सब होते हैं, है ना मेरे भाई। ये जीव जो होती है इसको बोलते हैं जीवान को अपने को, ठीक है। आगे आता है बेटा झंडा। झंडा जानते हैं आप लोग क्या होता है? झंडे का पर्यायवाची पूछ लिया जाता है। तो झंडा जो होता है बेटा, जिसे हम मान लीजिए तिरंगा है हमारा, झंडा ही तो है, है ना, लेकिन हमारा झंडा तिरंगा है। तो झंडे को किस किस नाम से जानते हैं? झंडे को प्यारे बच्चे देखो पताका कहते हैं, पताका, ठीक है मेरे बच्चों। केतु कहते हैं, केतु। निशान कहा जाता है, ध्वज कहते हैं, केतन कहते हैं। और बेटा एक आपको ध्वजी भी मिल जाए ना तो वो भी लगा देना, वो भी झंडे के लिए आता है, ठीक है, ध्वजी भी। वेरी गुड, याद रखेंगे आप लोग। चलिए अब आते हैं बेटा झूठ। कितने बच्चे ऐसे हैं जो अब भी झूठ बोलते हैं? झूठ बोलना बिल्कुल बंद कर दीजिए, ठीक है। हाँ, तो बेटा झूठ बोलना बिल्कुल बंद कर दीजिए। जो पढ़ने वाले बालक होते हैं वो कमेंट नहीं करते, वो कमेंटों पर ध्यान नहीं देते, उन्हें अपनी पढ़ाई से बहुत सारा काम होता है भैया। बेटा झूठ को अनृत बोलते हैं, अनृत, ठीक है, असत्य कहते हैं, बिल्कुल सत्य, असत्य है सर, सच ही नहीं है, ठीक है ना। हाँ, वेस्ट बंगाल में पताका बोलते हैं अहमद, बिल्कुल बेटा पढ़िए। मिथ्या, वितथ्य, अतथ्य, इस बात का कोई तथ्य ही ना हो, ठीक है। हाँ बेटा, आपने जिसने लिए पहला अवसर बैच ले रखा है उसको सर ने बोला हुआ है कि उसको two point zero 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 free में दिया जाएगा आप लोगों के लिए, ठीक है। हाँ, तो आगे आता है बेटा टीका। टीका का मतलब जानते हैं आप क्या होता है, ठीक है ना। हाँ, एक बालक कह रहा है सर जी 104 नंबर गलत है। बेटा तुमने गलत जीवन में पढ़ना सीखा है क्या? गलत मत पढ़ो, बिल्कुल मत पढ़ो। इसे क्या बोलते हैं? जीव जो होती है तुम्हारी जीवा जो है, जो तुम्हारी जीवा चलती है ना बेटा, इसको जीव कहते हैं, ठीक है। ये वो जीव नहीं है। हाँ चलिए, तो बेटा टीका का मतलब होता है किसी पर छोटी सी टिप्पणी करना, व्याख्या करना उसकी पूरी, छोटे रूप में, बड़े रूप में नहीं, छोटे रूप में, है ना। तो बेटा इसको व्याख्या कहते हैं, भाष्य बोला जाता है, भाष्य, ठीक है बेटा। विवर्ती बोलते हैं, वृत्ति बोलते हैं, भाषांतरण कहते हैं। तो मेरे बच्चों इसका आपको व्याख्या बहुत बार मिलता है, व्याख्या और भाष्य ये दोनों अच्छे से याद रखना। आपसे पूछा जाएगा कि ये बताओ, ये बताओ मेरे बच्चों, व्याख्या किसका पर्यायवाची है, टीका का या फिर विस्तार का या फिर संक्षेप का? तो आपको याद रखना है सर व्याख्या टीका का पर्यायवाची है, ठीक है ना। हाँ, आगे आएगा बच्चों दूध। दूध के पर्यायवाची जानते हैं? देखो अब अमृत के तो आपने पढ़े ही हैं, दूध के भी पर्यायवाची होते हैं ये, है ना। समझ में आई बात बेटा? दूध को भी अमृत कहते हैं, क्षीर कहते हैं, है ना बच्चों। जिसे आप खीर बोलते हैं ना hindi में खीर, उसे बेटा तत्सम में क्षीर बोला जाता है, क्षीर। ये दूध का ही पर्यायवाची होता है, याद रखना बेटा। जब ये खत्म हो जाएगा, जब तुम्हारे फॉर्म भरे जाएंगे तो उसके बाद आएगा 2.0। तो बच्चों पीयूष दुग्ध, गाय का रस होता है वो, गाय का रस, तो उसे गौरस कहते हैं, ठीक है ना। और बच्चों पेय, पेय देखो बेटा पानी का भी आपने पढ़ा था, और पेय का मतलब होता है पीना। पीना किस किस चीज को पिया जा रहा है? दूध को पिया जाता है, पानी को पिया जाता है, ऐसे याद रखो आप लोग, है ना बच्चों। हाँ अच्छा, ये वाला कह रहा है बच्चा सर जी इसमें जुबान कर दो। हाँ बेटा ये बोल सकते हो आप, है ना, जुबान कह सकते हो। जवान तो एक सैनिक होता है, इसको आप कह देंगे जुबान, कि तुम्हारी जुबान बहुत चलती है, ऐसे बोलते हैं ना जीव को, ये कह सकते हैं आप, है ना, बिल्कुल।
Thank you बच्ची। आगे आता है बेटा 109 दिनांक। दिनांक जो होती है बेटा एक तारीख होती है, है ना, एक तिथि होती है। अब इसको बच्चों मिति भी कहा जाता है, मिति। मिति माने भी क्या होती है, तारीख होती है, ठीक है, याद रखना। तो मेरे बच्चों ध्यान रखेंगे। आगे आया दर्पण। दर्पण क्या है सर? 2.0 क्या है बेटा? राहुल 2.0 नहीं पता, 2.0 एक बैच का नाम होगा। 2.0 जैसे अवसर है ना ये, उसके बाद 2.0 बैच आएगा दूसरा, तो उसको अवसर 2.0 का नाम दिया जाता है। क्या है अवसर? कोई खीर है क्या? बोलो। ठीक है भैया। तो बेटा दर्पण, दर्पण क्या होता है? शीशा होता है ना, जिसके आर पार आप देख पाते हैं, अच्छे से याद रखो बेटा। उसे पारदर्शक बोलते हैं, आईना, ठीक है, आईना, आईना, शीशा, प्रतिबिंबक, आरसी, मुकुर, प्रतिमान, ठीक है भैया। ये बेटा दर्पण को बोला जाता है, जो हम शीशा देखते हैं आप लोग, ठीक है ना। आगे आता है बेटा 111 नंबर है वाशर। ये दिन जानते हो, दिन जो सुबह उठते हैं तो दिन निकलता है, और दिन के फिर दिन का नाम होता है कि आज मंगलवार है, आज बुधवार है, आज बृहस्पतिवार है, ऐसे होता है ना, ठीक है बच्चों। तो बेटा दिन को वासर कहते हैं, वार कहते हैं, दिवस, दिवा, है ना बच्चों। ये दिन जो होता है ये बेटा आप अच्छे से ध्यान रखिए, ठीक है, वेरी गुड। हाँ, आगे आता है बच्चों द्वेष। द्वेष किसे बोला जाता है? द्वेष जानते हैं आप क्या होता है? द्वेष होती है बेटा चिड़न, एक प्रकार से ईर्ष्या, जलन जो होती है उसे द्वेष कहते हैं, ठीक है बच्चों, उसे द्वेष कहते हैं। द्वेष माने बैर होता है, बैर है सर मेरा और उसके बीच में, ठीक है ना। हाँ बेटा फ्री होगा, बिल्कुल फ्री मिलेगा तुम बच्चों को, है ना। तुम जो पहले बच्चे हैं उनको फ्री दिया जाएगा, नए बच्चों को नहीं मिलेगा। उसे बेटा खार कहते हैं कि सर मैं आपसे, वो आपसे खार खाता है, वो आपसे बहुत ज्यादा जलता है, है ना, ठीक है बच्चों। उसे बेटा विरोध कहते हैं, दुश्मनी बोला जाता है, जलन कहते हैं बेटा उसे, जलन, मारतस्य कहते हैं, ठीक है। हाँ सोना गुर्जर सर आप गुस्सा बहुत करते हैं। बेटा मैं, मैं गुस्सा, प्यारे बच्चे मैं तो कुछ भी गुस्सा नहीं करता यार किसी के ऊपर, मैं तो कभी किसी को गुस्सा नहीं करता, कभी किसी से गुस्सा नहीं बोलता। मैं उन बच्चों को सिर्फ समझाने के स्तर पे बोलता हूँ, लेकिन वो फिर भी नहीं मानते, वो बड़ी भोली बातें करते हैं, पता नहीं समझ नहीं आता उनको, ठीक है ना। सर जी मेरे मॉक में बहुत कम नंबर आते हैं, जैसे मैं डिमोटिवेट हो जाता हूँ। बेटा डिमोटिवेट नहीं होना, ऐसा नहीं है तुम्हारे नंबर कम आते हैं, बहुत बच्चों के नंबर कम आते हैं, क्योंकि अभी आप शुरू किया है, आपने पढ़ना स्टार्ट किया है, है ना। जब आपने स्टार्ट किया है तो आपको एक साथ सारी चीज़ों की जानकारी कैसे हो जाएगी? आप धीरे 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 जब पढ़ते चले जाएंगे तो बच्चों फिर बेटा तनीषा इसके लिए आप हेल्पलाइन पर कॉल करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
ठीक है, तो बेटा फिर आपको समझ आएंगी सारी चीजें। तो मेरे बच्चे द्वेष को बैर, शत्रुता, दुश्मनी ऐसे बोलते हैं, है ना। दुश्मनी, जलन, मारतस्य, विरोध, खार, ये सब होता है। आगे आते हैं बच्चों, जैसे बेटा दुर्गा होता है, माँ दुर्गा सब जानते हैं, सब पूजा करते हैं आप दुर्गा की, करते हो ना। तो प्यारे दोस्तों याद रखेंगे, दुर्गा को बेटा चंडिका, सिंहवाहिनी, कालिका, कल्याणी, कुमारी, कामाक्षी, ठीक है ना, याद रखेंगे। ठीक है बच्चों, बेटा देखो दुर्गा को क्या बोला जाता है, सुभद्रा भी कहा जाता है। दुर्गा को बेटा महागौरी भी कहते हैं, है ना मेरे बच्चे। दुर्गा को नारायणी भी कहते हैं, दुर्गा को बेटा भगवती भी कहते हैं, महामाया कहते हैं, भवानी कहते हैं, चंडी कहते हैं, है ना, शक्ति कहते हैं, दुर्गे कहते हैं। लेकिन एक शब्द इसमें नहीं नजर आ रहा होगा आपको, दिवा का मतलब क्या होता है पंकज? दिवा का मतलब बेटा दिन होता है, ठीक है। तो बच्चों एक शब्द मैं आपको बताता हूं बेटा, जो ये होता है ना मीनाक्षी, मीनाक्षी एक शब्द होता है बेटा मीनाक्षी, वो बहुत ज्यादा मिल जाता है और बच्चा उसे मछली के लगा देता है, मछली का। बेटा मीनाक्षी भी दुर्गा का ही पर्यायवाची होता है, याद रखना, दुर्गा का। कभी आपको मछली मिले ना मछली, तो बेटा मछली मत लगाना, मछली गलत होता है, मछली का नहीं होता। मीनाक्षी दुर्गा का पर्यायवाची होता है और इसमें बच्चा मछली लगा देता है जो गलत हो जाता है हमेशा उसका आंसर, ठीक है। ऐसे बेटा 114 पर आएंगे मनीषी। मनीषी किसे बोलते हैं? पंडित को। पंडित होता है जो विद्वान होता है, चिंतक होता है, उसे बेटा ज्ञानी बोलते हैं, ज्ञानी व्यक्ति है। सर ये बुद्ध है, बुद्ध है सर, बहुत ज्यादा ध्यान करता है, पंडित है, ठीक है, वेरी गुड। हाँ अंतिम बेटा 115 तक मैं आज अंतिम करते हैं, लास्ट करते हैं, क्योंकि बहुत सारे शब्द हैं, ध्यान से ही पढ़ेंगे आप लोग तो अच्छा रहेगा, ठीक है। बेटा इसको देव बोलते हैं, अमर, अमर जो ना मरे वो भगवान ही तो है। शुर, विबुध, ये याद रखना। आदित्य बेटा सूर्य का भी पर्यायवाची होता है और बेटा देवता का भी होता है। निर्झर पूछा जाने वाला शब्द है। गिरिवाण, त्रिदश, अमृत्य, बेटा जो नहीं मरता है ना, तो ये किसके होते हैं? ये मेरे प्यारे बच्चे भगवान के पर्यायवाची होते हैं, याद रखना, ठीक है। ऋतुराज अंकित बेटा क्लास रोज सवा छह से हुआ करेगा, है ना, 45 मिनट का आपका क्लास होगा, क्योंकि मैं hindi अपने सिलेबस समय से खत्म कर दूंगा, मुझे पता है, है ना, आप परेशान ना हो, धीरे धीरे पढ़ते रहिएगा, है ना बच्चों। जीएस पर थोड़ा ज़्यादा फोकस रखिएगा, hindi तो आपकी हो ही जाएगी, यहाँ से हो जाएगी, प्रैक्टिस सेट लगाइएगा, वहाँ से होगी, रोज होगी। दो क्लासें चलती हैं इस समय आपकी, 45 मिनट का आपका प्रैक्टिस सेट चलता है, 45 मिनट की ये क्लास चलती है, कुल मिलाकर के आपकी बेटा डेढ़ घंटे hindi हो जाती है, जो बहुत होती है। आप थोड़ा सा सिर्फ रिविजन भी करते रहेंगे तब भी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए प्यारे बच्चे, आरजू, मोहम्मद नौशाद, सभी प्यारे बच्चों को, हिमांशु, वर्षा, विकास, सुशीला, शिपन, दलीप, सभी प्यारे बच्चों को प्रणाम, नमस्ते, जय हिंद।